नमस्कार, SPN9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हरियाणा विधानसभा चुनाव के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी ने सड़सठ उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की। उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करने के साथ साथ कई मौजूदा विधायकों को नाराज भारतीय जनता पार्टी ने किया, तो कई पूर्व विधायकों को भी नाराज भारतीय जनता पार्टी करती हुई नजर आई। कई नए युवा चेहरों को भी भारतीय जनता पार्टी ने साइड किया। इस कड़ी में देखा जाए तो 2019 के विधानसभा चुनाव में चरखी दादरी से चुनाव लड़ती हुई नजर आई थी babita phogat। Babita phogat ने बेशक जीत न दर्ज की हो, लेकिन babita phogat के जरिए हरियाणा की राजनीति में भारतीय जनता पार्टी ने अच्छे खासे वोट बैंक को हासिल किया। आज वही babita phogat का भारतीय जनता पार्टी टिकट काट देती है, लेकिन वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी एक पहलवान को निराश नहीं छोड़ती है। जब वो पहलवान पेरिस ओलंपिक में फाइनल में नहीं पहुंच पाता है तो उसके बाद खुद सम्मान कांग्रेस पार्टी के तहत दिया जाता है। कांग्रेस पार्टी के तहत दिए गए सम्मान को लेकर खुद vinesh phogat कांग्रेस पार्टी में शामिल हो जाती हैं और जुलाना विधानसभा सीट से कांग्रेस पार्टी उन्हें टिकट भी दे देती है। अब vinesh phogat को टिकट मिलने के बाद सीधे तौर पर babita phogat का एक बड़ा बयान सामने आया है। आपको बता दें कि babita phogat ने एक पोस्ट में लिखा, व्यक्ति से बड़ा दल और दल से बड़ा देश, यही है मेरी पार्टी का सभी को संदेश। आगे लिखा, मैं अपने भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व के निर्णयों के साथ खड़ी हूं। पार्टी की एक समर्पित कार्यकर्ता होने के लिहाज से संगठन द्वारा दी गई सभी जिम्मेदारियों का भी निर्वहन करूंगी। इतना ही नहीं, आगे लिखती हैं, मैं अपने विधानसभा क्षेत्र चरखी दादरी की देवतुल्य जनता जनार्दन का हृदय से आभार व्यक्त करती हूं, जिन्होंने मुझे अपनी बेटी और बहन की तरह सदैव अपना असीम प्रेम व आशीर्वाद दिया। मैं सदैव आपकी सेवा में आगे भी तत्पर ही रहूंगी। जय हिंद, जय भारत। जहां babita phogat ने ये ट्वीट किया तो वहीं इस ट्वीट के बाद सवाल ये खड़े हो रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी को क्या यकीन था कि कांग्रेस पार्टी vinesh phogat को राजनीति में ले आएगी, और vinesh phogat राजनीति में आएंगी तो babita phogat इस बार भी चुनाव नहीं जीत पाएंगी। यानी कि भारतीय जनता पार्टी ने बबीता के साथ नाइंसाफ़ी की और ऐसे में देखा जाए तो एक टिकट यहाँ पर चरखी दादरी से दिया जाता है जो एक तरीके से नाइंसाफ़ी के रूप में नज़र आता है। अब भारतीय जनता पार्टी के तहत तो निष्ठा के साथ जुड़े रहने का दावा यहाँ पर babita phogat ने कर दिया, लेकिन क्या ये सच साबित होता हुआ भी नजर आएगा या फिर मौका आने पर पाला बदला जाएगा।